हेलो गाइस, हम बात करेंगे havells share के बारे में। आज इसके रिजल्ट अनाउंस हो गए हैं। आप ये डेली चार्ट देख रहे हैं तो आज बड़ा कुछ मूवमेंट देखने को नहीं मिला है, बट मैं बताऊंगा इसमें आपको करना क्या है। पहले हम प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट आया 284 करोड़ के आसपास, एंड जो एनालाइजर लोग जो होते हैं उन्होंने जो प्रिडिक्ट किया था वो किया था 258 करोड़ के आसपास प्रॉफिट आएगा। उससे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकल के आया है, जो कि पॉजिटिव बात है। अगर हम कंपेयर करेंगे लास्ट ईयर यानी कि 2021 का जो दिसंबर क्वार्टर था वहाँ से नीचे है, लेकिन पिछले दो क्वार्टर जैसे गए हैं उससे काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिला है इस क्वार्टर का रिजल्ट, जो काफ़ी बढ़िया बात है। एंड इसमें डिविडेंड भी कंपनी ने अनाउंस किया है तीन रुपये का, तो जिसके पास भी ये स्टॉक है उसको तीन रुपये का डिविडेंड मिलेगा आने वाले टाइम में। अब स्टॉक को देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था दिस इज़ द लेवल जहां आप पकड़ सकते थे। ये लेवल था ग्यारह सौ के आसपास का, स्टॉक गया तो नीचे भी था, लेकिन वो एक दिन के लिए ही बड़ा इम्पैक्ट आया था। ग्यारह सौ के आसपास आपको पकड़ना चाहिए था, आप अभी आराम से लगभग लगभग दस परसेंट के आसपास फ़ायदे में बैठे होते। तो पहली चीज़ तो हो गई, आपको यहाँ बाइंग करनी थी। अब जिस लेवल पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट मिला है, यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिला है, तो लगभग लगभग आप देख सकते हैं बारह सौ पचास के आसपास एक रेजिस्टेंस है जो फिर से फेस करने को मिल सकता है। तो अभी आपके कोई राय नहीं है कि आप इसको बाइंग करिए, बट जिसने बाइंग की हुई है वो बारह सौ अस्सी तेरह सौ के लेवल, ये जो लेवल है ना, ये इन लेवल्स तक आराम से ये स्टॉक जा सकता है आने वाले टाइम में। इस बात का आप ध्यान रखिए। अगर फोर्टीन हंड्रेड तक जाता है तो आप आराम से इसमें प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हैं। आपका पहला टारगेट है थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ अगर आप लोगों ने ग्यारह सौ पे ख़रीद रखा है तो, और दूसरा टारगेट आपके लिए फोर्टीन हंड्रेड। ये दो टारगेट है। स्टॉप लॉस ट्रेल करते करते ऊपर की तरफ बढ़ते चले जाना। जैसे कि मान लीजिए तेरह सौ आ गया तो बारह सौ अस्सी का स्टॉप लॉस लेके ऊपर जा रहे हो। जब तेरह सौ बीस हो जाए तो आपका स्टॉप लॉस तेरह सौ होना चाहिए, जब तेरह सौ पचास हो जाए तो आपका स्टॉप लॉस तेरह सौ बीस होना चाहिए। इस तरीके से आपको ट्रेल करते हुए ऊपर जाना है। आपको बहुत ही जल्दी ये दिख सकता है कि ये स्टॉक लगभग लगभग तेरह सौ चौदह सौ तक भी जाए, तो उस तरीके से इसमें आप प्ले आउट कर सकते हैं। कंपनी अच्छी है, होल्ड करिए, मज़ा आएगा जब ज़्यादा प्रॉफिट बनेगा। Thank you so much. Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।